Hello दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं बहुत ही ज़बरदस्त क्लास को। हम लोग यहाँ पर जो economics का करंट अफेयर हम लोग कवर कर रहे हैं, इसका लेक्चर नंबर ग्यारह देखने को मिलेगा। और यहाँ पर हम लोग विजन की जो मंथली मैगजीन है उसका economics का कंपाइलेशन देख रहे हैं। सभी सब्जेक्टों का हम वन बाई वन देखेंगे। पॉलिटिक्स कवर कर लिया है, economics अभी चल रहा है और आप लोग अगस्त की मैगजीन है पूरी आज कवर हो जाएगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी मज़ा आने वाला है। यहाँ पर आप लोगों के लिए इंटीग्रेटेड स्टडी कराई जाती है। यहाँ पर जो आपका करंट अफेयर का टॉपिक होता है उसे सिलेबस से लिंक करके और प्री और मेंस दोनों के लिए प्रिपेयर कराया जाता है। तो चलिए देखते हैं पहला टॉपिक आज का जो देखने को मिलेगा, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण की बात करें। देखिए अगर हम बात करें प्रत्यक्ष लाभ जो अंतरण होता है, जिसको हम लोग डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र भी बोलते हैं, डीबीटी के नाम से बहुत फेमस चीज़ देखने को मिलेगी। देखिए न्यूज़ में क्यों है तो पहले हम वो देख लेते हैं। देखिए ये इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि वित्त मंत्रालय ने बोला है कि देखिए डीबीटी से काफ़ी ज़्यादा लाभ हुआ है लोगों के लिए और इससे पारदर्शिता भी बढ़ी है और बीच में जो हेराफेरी हो जाती थी वो वो समस्या भी दूर हो गई है। तो जैसे देखिए डीबीटी का उद्देश्य क्या था? डीबीटी का उद्देश्य था जो लाभार्थी होते हैं, जैसे उनके लिए पेंशन का भुगतान करना है या फिर किसी प्रकार का वेतन का भुगतान करना है या फिर किसी भी प्रकार की भत्ते भत्ते दिए जाने हैं, तो जो भी लाभ हैं पैसे के रूप में दिए जाने हैं तो वो अप्रत्यक्ष रूप से ना आए, बल्कि गवर्नमेंट डायरेक्ट लाभार्थियों के खाते में दे दे। बीच में जो मीडिएटर हैं उनको हटाने के लिए लाया गया था, जिससे देखिए भ्रष्टाचार भी खत्म हो जाएगा, साथ में पारदर्शिता भी आएगी, ट्रांसपेरेंसी भी बढ़ेगी धन के आवंटन में। तो देखिए हेराफेरी कम होगी, पारदर्शिता आएगी, तो जिससे धन की जो बर्बादी हो जाती थी, जो फेक लोग होते थे उनको हल्के हल्के दूर किया जा रहा है, जिससे गवर्नमेंट का जो खर्च है, व्यय है, उसमें भी कमी आएगी, तो राजकोषीय घाटा भी हमारा कम होगा। तो बहुत सारे लाभ है। और साथ में देखिए डीबीटी की वजह से प्रत्यक्ष तौर पर और तुरंत हस्तांतरण हो जाता है। पहले जो महीनों का समय लग जाता था, अब गवर्नमेंट अगर आपके अकाउंट में पैसे डालती है तो वो 24 से 48 घंटे, बहत्तर घंटे के अंदर अकाउंट में दिखने लगते हैं, फिर निकाल करके उनको खर्च कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसे स्टार्ट कब किया गया था? देखिए पहले तो इसे 2013 में कुछ जिलों में स्टार्ट किया गया था डीबीटी के लिए, लेकिन बाद में 2014 में फिर पूरे भारत में लागू कर दिया गया। पहले एक तरह से प्रा, प्रायोगिक स्तर पर इसको स्टार्ट किया गया था कि भाई देख लें कि ये कैसा कार्य करता है। नोडल एजेंसी कौन है? तो देखिए इसकी जो नोडल एजेंसी है वो सचिव के अधीन सचिव के अधीन ये नोडल एजेंसी देखने को मिलेगी। जैसे ये समन्वय एवं लोक शिकायत से संबंधित जो सचिव है वही इसकी नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करता है। ओके, और धन का भुगतान जो है वो लोक वित्त प्रबंधन प्रणाली के अंतर्गत किया जाता है, तो ये भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख लेना है, वैसे इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें नहीं हैं।
सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, एक महत्वपूर्ण बात है, जो डीबीटी है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र जो योजना है, इसमें आधार अनिवार्य नहीं है। देखिए ये UPSC आप लोगों से पूछ सकता है। देखिए आधार अनिवार्य इसलिए नहीं किया गया कि अगर किसी के पास में आधार कार्ड नहीं है तो क्या उसको लाभ नहीं मिलेगा, लेकिन इसमें देखिए आधार आधार के यूज को यूज करने को प्रोत्साहित किया जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सुलभ प्रक्रिया है, केवाईसी बहुत आसानी से हो जाता है, तो इस वजह से आधार को वरीयता दी जाती है, लेकिन मैंडेटरी नहीं है, यानी कि आधार नहीं है तो भी जो डीबीटी योजना है इसका लाभ है वो लाभार्थी उठा सकते हैं। तो समझ गए, बहुत महत्वपूर्ण बात है, कुछ लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, वो लोग गलत कर देते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट यहाँ पर अपना इंपॉर्टेंट जो टॉपिक देखने को मिलेगा कि Bharat new car assessment programme. देखिए भारत जिसको एनसीएपी के रूप में भी जानते होंगे, जैसे जो कार होती हैं उनमें रेटिंग दी जाती है, जैसे क्रैश रेटिंग कराई जाती है कि वो कितनी ज़्यादा सेफ है। जैसे आप लोगों ने कोई चीज़ खरीदी होगी तो वहाँ पर one star, two star, three star, five star इस तरह से होते हैं ना, तो इसी तरह से कार है, कार में देखिए हम लोग ट्रेवल करते हैं, पूरी फैमिली के साथ जाते हैं, और अगर किसी प्रकार की दुर्घटना हो जाती है तो उसमें इस प्रकार के उपकरण, इस प्रकार की व्यवस्था होनी चाहिए जिससे कम से कम क्षति हो, कम से कम क्षति हो, और इसके लिए रेटिंग दी जाती है। ओके, तो ये जो क्रैश रेटिंग इसीलिए कराई जाती है, क्रैश टेस्टिंग इसीलिए कराई जाती है। जैसे देखिए कोई वाहन निर्माता कंपनी है, उसने कोई कार बनाई, मानते हैं इसी तरह से कार बनाई, हमको ऐसी ही बनानी आती है मान लीजिए। अब देखिए कार निर्माता इस कार को बेचना चाहता है, उसने कार बनाई मस्त सी, बोले कि देखिए रमुआ भी अपनी बीवी को घुमाना चाहता है कार में उठा करके, तो वो भी कार खरीदना चाहता है, लेकिन अब रमुआ रमुआ की बीवी बच्चे उनकी सेफ्टी ज़रूरी है। तो सरकार ने क्या कहा, पहले बताओ भैया जो कार निर्माता कंपनी से कि तुम्हारी ये कार है ये रोड पर जब चलेगी तो कितनी ज़्यादा सुरक्षित है। तो सुरक्षित कैसे पता चलेगा, इसकी टेस्टिंग कराई जाती है, जिसको बोलते हैं क्रैश टेस्टिंग के रूप में जानते हैं। जैसे देखिए अभी टेस्टिंग भी कई प्रकार की होती है, अभी हम लोग बात करेंगे, जिसमें बहुत सारे सेंसर का उपयोग किया जाता है, फिर वो गाड़ी ले जा करके उसमें फ्रंट से ठुकवाया जाता है, साइड से ठुकवाया जाता है, ओके, और अलग-अलग तरीके से उसको ठुकवा करके देखा जाता है कि कितनी क्षति पहुंच रही है, कितनी स्पीड से कितनी क्षति पहुंच रही है, और उसमें कितने बैग यूज किए गए हैं, जो आप लोगों ने देखे होंगे जो एयर बैग होते हैं सेफ्टी के लिए, तो बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स होते हैं, उनकी बात इसमें की जाती है। तो देखिए हम लोग देख लेते हैं, तो देखिए Bharat new car assessment programme है, यानी कि यहाँ पर स्वदेशी स्तर पर ये रेटिंग के लिए ये व्यवस्था प्रणाली स्टार्ट की गई है। देखिए न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्रालय है, इसने सेफ्टी टेस्ट के लिए स्वदेशी स्टार रेटिंग प्रणाली है वो स्टार्ट की है, यानी कि जो स्वदेशी स्टार रेटिंग प्रणाली है स्वदेशी रूप से ये विकसित की गई है, ध्यान रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात है। और साथ में अगर हम प्रमुख बिंदुओं की बात करें तो कार निर्माता जो हैं वो फाइव स्टार रेटिंग उनको दी जाएगी, क्रैश रेटिंग कराई जाएगी, फिर देखा जाएगा कि पाँच स्टार में से कितने मिले हैं। जैसे सेफ्टी फीचर बहुत ज़्यादा अच्छे हैं तो फाइव स्टार मिलेंगे, सेफ्टी फीचर उसमें कम है और दुर्घटना की समस्या, दुर्घटना के समय क्षति पहुंचने की समस्या ज़्यादा है तो उसको रेटिंग क्या मिलेगी, कम मिलेगी। तो देखिए फाइव स्टार यानी कि पाँच स्टार पर आधारित होगा ये। ओके, तो वाहनों का आकलन किया जाएगा और वाहनों का जो आकलन किया जाएगा वो देखिए महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑटो में, ऑटोमोटिव इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है, जिसको शॉर्ट में ए आई एस के नाम से जानते हैं, वन नाइन सेवन एक सौ सत्तानवे के ये जो स्टैंडर्ड है, ये मानक हैं, इन्हीं मानकों पर आधारित देखने को मिलेगा। देखिए जो ये आकलन किया जाएगा, वाहनों का आकलन किया जाएगा, वो किस पर आधारित होगा, ऑटोमोटिव इंडस्ट्री स्टैंडर्ड जो है उन उन पर आधारित है। और अगर हम बात करें यह प्रणाली जो है ना, ये प्रणाली किस पर आधारित है, तो इस प्रणाली में जो मानक लिए गए हैं वो मानक global new car assessment programme पर आधारित है। तो ये चीज़ देखिए थोड़ा सा लंबा चीज़ है, इतना इतना लंबा चौड़ा UPSC नहीं पूछेगा आप लोगों से। ओके, तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। देखिए और अगर हम बात करें कि आखिर देखिए जो ये ये सेफ्टी रेटिंग जो है ये किसके ऊपर लागू होगी। ओके, ये जो रेटिंग प्रणाली है ये किसके ऊपर लागू होगी, तो देखिए सभी के ऊपर लागू नहीं होगी। देखिए जो यात्री वाहन है, ऐसे यात्री वाहन जिनमें ऐसे यात्री वाहन जिनमें मैक्सिमम नौ सीटें हैं, मतलब इसमें ड्राइवर सहित हैं, मतलब आठ प्लस नौ, मतलब एक ड्राइवर और शेष आठ क्या हो, पैसेंजर हो, ऐसे वाहनों पर ये सेफ्टी रेटिंग फीचर्स वाला जो ये प्रणाली है ये लागू होगी। ओके, स्टार रेटिंग प्रणाली लागू होगी, साथ में क्रैश टेस्ट करवाना पड़ेगा और साथ में उन वाहनों का वजन है वो 3500 किलोग्राम से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। ओके, 3500 किलोग्राम से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। साथ में देखिए यहाँ पर जो वाहन होंगे, चाहे वो सीएनजी आधारित हो, ईंधन आधारित हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक वाहन हो, तीनों पर ही ये लागू होने वाला है। बस ध्यान इतना रखना है कि यात्रियों की मैक्सिमम कैपेसिटी है उसमें कितनी होनी चाहिए, नाइन, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, नहीं तो वो लागू नहीं होगा। और साथ में वज़न भी ध्यान रखना है कि 3500 किलोग्राम से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। ओके, देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें कि देखिए वयस्क एवं चाइल्ड के लिए अलग अलग रेटिंग इसमें दी जाएंगी, क्योंकि देखिए अगर दुर्घटना होती है तो वयस्क और जो बच्चे होते हैं, अगर देखिए अगर सेम स्पीड से, अगर जैसे आप आपको कोई झापड़ मारे, जैसे आप वयस्क से हैं, अब शादी ब्याह हुए, वैसे ही आपके घर में बाबू सोना बोलते होंगे, कोई और भी आपको बाबू सोना बोलता होगा, लेकिन वास्तव में आप क्या है, आप बड़े हो गए होंगे, आपकी उम्र है इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस साल तीस साल के करीब में होगी। अब आपको उसी स्पीड से उतनी ही ताकत से कोई आपको झा झापड़ मारे और उस सेम उतनी ही पावर से कोई उतनी ही तेज जो झापड़ है वो किसी एक बच्चे के मारे, क्या दोनों की चोट बराबर होगी? दोनों की चोट क्या बराबर होगी? नहीं, आप तो झेल जाएंगे, आपको कुछ नहीं होगा। बोले अरे हम तो ढीठ हैं, पिट पिट करके ऐसे हो चुके। लेकिन बच्चे को उतनी तेजी से मार दिया तो वो दो तीन फीट दूर गिरेगा, जाकर के पता चला उसका जबड़ा उबड़ा पूरा क्या हो जाएगा, हिल जाएगा। यानी कि इसी वजह से इसमें वयस्क एवं चाइल्ड के लिए अलग अलग रेटिंग दे रखी है। ओके, क्योंकि देखो वयस्क है वो पत्नी से पिट पिट करके क्या हो जाता है, मजबूत हो जाता है। बच्चा क्या होता है, अभी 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 पिटाई की प्रक्रिया अभी उसकी शुरू ही हुई होती है। देखिए अगर हम बात करें तो पिटाई की भी बहुत ज़रूरी है। देखिए माँ की पिटाई जो होती है वो भी ज़रूरी होती है, गुरु की डांट और थोड़ी सी फटकार भी ज़रूरी होती है, और समाज के द्वारा दिए गए धक्के भी ज़रूरी खा खाने होते हैं। अगर इन सभी चीज़ों से जो गुजरा होता है वही रियल इंसान बनता है जा करके और लाइफ में बहुत सक्सेस होता है। तो ये बहुत सारी चोटें होती हैं जो अच्छी होती हैं, मिलनी चाहिए प्रत्येक इंसान के लिए। अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पर तीन प्रकार के जो ये फाइव स्टार रेटिंग जो दी जाएगी, इसमें तीन प्रकार के टेस्ट होंगे। कौन कौन से होंगे? एक फ्रंट इम्पैक्ट टेस्ट होगा। फ्रंट इम्पैक्ट टेस्ट का मतलब क्या, सीधे से जैसे एक बॉल है या फिर कोई भारी भारी सी सामने चीज़ रख दी जाएगी और उसमें ऐसे कार ले जाई जाएगी, फिर उसको ठोका जाएगा, यानी कि फ्रंट फ्रंट इम्पैक्ट टेस्ट किया जाएगा कि फ्रंट से अगर टक्कर होती है तो कितना इम्पैक्ट पड़ेगा। एक साइड साइड इम्पैक्ट टेस्ट होगा, मतलब साइड से अगर ठोकर होती है, जैसे एक गाड़ी जा रही है और साइड से अगर कोई ठोक देता है इस गाड़ी को तो कितना इम्पैक्ट पड़ेगा, ये टेस्ट कराया जाएगा। और साथ में साइड पोल टेस्ट भी कराया जाता है। जैसे इसमें क्या होगा, एक पतली चीज़ है वो ठोकी जाएगी तो देखा जाएगा कि क्या इम्पैक्ट पड़ता है। और साथ में देखिए ये टेस्ट प्रणाली है, ये स्वैच्छिक प्रकृति की बहुत महत्वपूर्ण बात है। ये क्या है, ये टेस्ट है, ये स्वैच्छिक प्रकृति का है। अगर कोई वाहन निर्माता चाहता है तो वो ये करा सकता है, अगर वो नहीं चाहता है तो वो ना कराए। बस उसको अगर उसने टेस्टिंग नहीं कराई तो वो रेटिंग भी शो नहीं कर सकता, रेटिंग भी शो नहीं कर सकता। यानी कि ये क्या है, ये टेस्ट रेटिंग जो है ये स्वैच्छिक प्रकृति की है, स्वैच्छिक प्रकृति की है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। देखिए अगर हम बात बात करें यहाँ पर, देखिए इस टेस्ट में शामिल नहीं है, इस टेस्ट में शामिल नहीं किया गया कि पैदल यात्री सुरक्षा को शामिल नहीं किया गया। अगर अगर एक कार से जब टक्कर अगर किसी की होगी पैदल यात्री की, तो पैदल यात्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ओके, तो उसको इसमें नहीं इंक्लूड किया गया है। असुरक्षित सड़कों पर उपयोगकर्ताओं की सुरक्षा को भी नहीं किया गया है। और यहाँ पर जो व्हिपलैश टेस्ट है वो भी इसमें शामिल नहीं किया गया है। तो ये कुछ चीज़ें हैं इसमें शामिल नहीं की गई, आप लोग देख सकते हैं। देखिए अभी हम लोग देखते हैं उड़े देश का आम नागरिक, यानी कि हवाई चप्पल वाला भी क्या करेगा भाई, अब हवाई जहाज की सैर करेगा। उड़े देश का आम नागरिक, इसके लिए उड़ान स्कीम स्टार्ट की गई है। तो वो देखिए हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा उड़ान स्कीम के बारे में। तो उड़ान स्कीम इसलिए न्यूज़ में आ गई क्योंकि कैग की जो ऑडिट रिपोर्ट थी, कैग की जो ऑडिट रिपोर्ट थी, इस ऑडिट रिपोर्ट को अभी संसद में प्रस्तुत किया गया है। इस वजह से थोड़ी सी न्यूज़ में आके हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। सबसे पहले हम देखते हैं उड़े देश का आम नागरिक, आखिर उड़ान क्या बवाल है। तो देखिए इसमें क्षेत्रीय कनेक्टिविटी के लिए योजना है प्रारंभ की गई है और यहाँ पर जो हवाई जहाज होते हैं, हवाई जहाज होते हैं उसमें उसके परिचालन में कॉस्ट को कम करना, जिससे क्या हो, ये मच्छर आ गया, और जिससे क्या हो यात्री जो हैं वो कम मूल्य में, वहनीय मूल्यों में यात्रा कर सकें। साथ में इसमें जो परिचालन कॉस्ट होता है, रख रखाव होता है पोर्ट का, जो एयरपोर्ट होते हैं उन सभी को इसमें शामिल किया गया है। ओके, तो देखिए इसका उद्देश्य क्या है, हवाई अड्डों से वहनीय यात्रा और बेहतर कनेक्टिविटी के लिए इसको प्रारंभ किया गया। इसका उद्देश्य है, इसका आरंभ 2017 में किया गया था, 10 साल के लिए इसको स्टार्ट किया गया है। तो ध्यान रखना है, मंत्रालय कौन है, मंत्रालय तो आप लोग जानते होंगे, नागर विमानन मंत्रालय इसके अंतर्गत आता है। नागर विमानन मंत्रालय के अंतर्गत स्कीम है वो स्टार्ट की गई है। लेकिन क्रियान्वयन एजेंसी कौन है, तो इसकी क्रियान्वयन एजेंसी है तो भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण है वो इसकी क्या है, क्रियान्वयन एजेंसी। यानी कि इस योजना का क्रियान्वयन कौन करेगा, तो ये करेगा। अगर हम विशेषताओं की बात करें तो जो विशेषताएं हैं, देखिए यहाँ पर विभिन्न प्रकार की रियायतें दी जाती हैं, जैसे शुल्क में, टैक्स में विभिन्न प्रकार की छूटें दी जाती हैं, जिस वजह से कॉस्ट कम की जा सके। और अगर ऐसे कुछ क्षेत्र हैं, ऐसे कुछ क्षेत्र हैं जहाँ पर एयरपोर्ट हैं या फिर जो एयरपोर्ट कंपनियां हैं कुछ क्षेत्रों में घाटे में चलें, क्योंकि वहां पर उन्हें पर्याप्त मात्रा में बुकिंग नहीं मिल पा रही है, तो इस वजह से वित्त पोषण भी किया जाता है कि जिस वजह से उनको थोड़ा सा आर्थिक सहयोग मिल सके और वो कम कॉस्ट में, कम कॉस्ट में परिचालन करके अन्य लोगों को भी ये सुविधा दे सकें। देखिए ये इसका महत्व बहुत ज़्यादा है। देखिए उड़ान के, उड़ान है, इसमें क्षेत्रीय कनेक्टिविटी पर ध्यान दिया जा रहा है, जिससे जो दुर्गम पहाड़ी वाले इलाके हैं, दुर्गम इलाके हैं, दूर दराज वाले इलाके हैं, जहां पर हम रोड और रेल के माध्यम से कनेक्टिविटी नहीं कर सकते हैं, वो कनेक्टिविटी हम इसके माध्यम से सुनिश्चित कर सकते हैं। और पहाड़ों पर दुर्गम क्षेत्रों में सड़क बनाना बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है, लेकिन वहीं पर अपेक्षाकृत ये क्या होता है, कम कॉस्टली होता है एयर कनेक्टिविटी। ओके, तो ये चीज़ देखने को मिलेगी। चलिए, और यहाँ पर तत्काल तत्काल रूप से भी सुविधा प्रदान की जा सकती है। साथ में टियर, देखिए उड़ान योजना के माध्यम से जो टियर टू और टियर थ्री के शहर हैं, इन शहरों का भी विकास किया जा सकता है, क्योंकि जो टियर टू और टियर थ्री के शहर हैं इन्हें टियर वन से कनेक्ट किया जा सकता है, जिससे टियर वन के जो शहर हैं उन पर दबाव को कम किया जा सकता है। और साथ में टियर टू और टियर थ्री में विकास अब विकास को तेजी से बढ़ाया जा सकता है और कनेक्टिविटी के माध्यम से। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, यानी कि इसका लाभ है बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। अगर हम बात करें शहरी अवसंरचना विकास निधि की बात करें, देखिए जैसे ग्रामीण अवसंरचना विकास निधि प्रारंभ की गई थी, उसी की तर्ज पर अब शहरी अवसंरचना विकास निधि भी प्रारंभ किया गया है, क्योंकि उसकी सफलता को देखते हुए देखा गया कि यार ये तो बड़ी अच्छी चीज़ लिख ली। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं शहरी अवसंरचना विकास निधि क्या है, न्यूज़ में क्यों है। तो न्यूज़ में इसलिए है कि राष्ट्रीय आवास बैंक है, इसने दस हजार करोड़ रुपए परिव्यय के साथ में UIDF स्टार्ट किया है, मतलब अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड है, ये स्टार्ट किया है। पहले हम लोग देख लेते हैं कि आखिर ये ये जो राष्ट्रीय आवास बैंक क्या है। राष्ट्रीय आवास बैंक क्या है, जिसको शॉर्ट में एनएचबी बोलते हैं, नेशनल हाउसिंग बैंक बोलते हैं। आखिर ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं, पहचान लेते हैं थोड़ा सा। देखिए, अगर हम बात करें राष्ट्रीय आवास बैंक की बात करें, नेशनल हाउसिंग बैंक की बात करें, तो इसकी उत्पत्ति 1988 में स्थापित इसको किया गया था और इसके लिए राष्ट्रीय आवास बैंक अधिनियम लाया गया था। इस अधिनियम के माध्यम से इसकी स्थापना की गई। इस वजह से ये क्या है, एक वैधानिक निकाय है। इसका मुख्यालय कहाँ है, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। कभी दिल्ली घूम करके आइएगा, वहां मिलेगी आपको एक बिल्ली। ओके, अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कार्य की बात करें, देखिए इस बैंक का कार्य क्या है। इस बैंक का, का कार्य है कि सभी वर्गों के लिए, देखिए सभी वर्गों के लिए आवास संबंधी आवश्यकताएं हैं उनको पूरा कराने के लिए इस बैंक की स्थापना की गई, जिसका नाम है राष्ट्रीय आवास बैंक इसका नाम है। ओके, नाम से वैसे आप लोग समझ गए होंगे कि आवास संबंधी आवश्यकताएं हैं वो पूरी की जा सके देश की, तो इस वजह से इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है, नई दिल्ली में, जैसा अभी हम लोग बात किए। देखिए पहले अगर हम 2019 से पहले की बात करें तो इसमें जो ये आवास बैंक है, राष्ट्रीय आवास बैंक है, इसमें केंद्र सरकार और साथ में आरबीआई की इसमें भागीदारी होती थी। लेकिन फिर 2019 में 100% हिस्सेदारी आरबीआई से गवर्नमेंट ने खरीद ली। अब ये शत प्रतिशत गवर्नमेंट के स्वामित्व में आती है। शत प्रतिशत क्या है, गवर्नमेंट के स्वामित्व में आती है। ओके, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं एक चीज़ और। देखिए जो शहरी अवसंरचना विकास निधि है, इससे पहले ग्रामीण अवसंरचना विकास निधि को लॉन्च किया गया था, उसी की सफलता को देखते हुए फिर अभी शहरी अवसंरचना विकास निधि प्रारंभ किया गया है। देखिए पहले हम देख लेते हैं कि आखिर ये ग्रामीण अवसंरचना विकास निधि है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे, नाइनटीन नाइन्टी फाइव से 1996 यानी कि पचानवे छियानवे के करीब में इसकी स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य सेम ही है कि बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए वित्त पोषण करना इसका उद्देश्य था और इसका प्रबंधन है वो नाबार्ड के द्वारा किया जा रहा था। आप लोग जानते होंगे नाबार्ड के बारे में। वित्त पोषण की अगर हम बात करें तो इसका वित्त पोषण है वो घर घरेलू वाणिज्यिक बैंक के द्वारा इसका वित्त पोषण किया जाता था। देखिए घरेलू वाणिज्यिक बैंक हैं, इनको एक टारगेट दिया जाता है कि आपको इतना प्रतिशत आपको इतना प्रतिशत पैसा है वो आपको प्राइमरी सेक्टर में देना है, ऋण के रूप में प्राइमरी सेक्टर में देना है, यानी कि प्राथमिक क्षेत्रों, प्राथमिक क्षेत्र में ऋण के रूप में देना है। लेकिन देखिए वाणिज्यिक बैंक हैं, जैसे उनको बोला गया कि आपको इतना परसेंट, जितना भी परसेंट हो तो उसमें से मानते हैं सौ रुपये उनको क्या देना था, प्राइमरी सेक्टर में देना था, प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में देना था। लेकिन उसमें से इन्होंने साठ रुपए तो प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में दे दिया, लेकिन अभी भी चालीस रुपए बचे हैं जो अभी इन्होंने ये तो दे दिया, अभी ये नहीं दिया। तो देखिए जो शेष राशि बची है चालीस रुपए, इस चालीस रुपए को उन्हें यहाँ पर देना होगा। ओके, तो देखिए जो पीएसएल यानी कि प्राइमरी सेक्टर लैंडिंग जो लक्ष्य है, टारगेट है, अगर उसको पूरा नहीं करते हैं तो शेष जो राशि बचती है तो उसे कहाँ दिया जाता है, ग्रामीण अवसंरचना विकास निधि में ऋण के रूप में दिया जाता है। तो ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं शहरी अवसंरचना विकास निधि के बारे में। तो अभी तो हम लोग बात कर लिए कि ये न्यूज़ में क्यों है, लेकिन अभी हम लोग बात करते हैं इसकी स्थापना कब की गई। तो देखिए ग्रामीण वाला है ये तो पचानवे छियानवे, उन्नीस सौ पचानवे और छियानवे में आया, लेकिन इसकी स्थापना बजट 2023-24 में की गई है। बजट 2023-24 में इसकी स्थापना की गई है किसकी, जो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड की। ओके, प्रमुख बिंदुओं की अगर हम बात करें तो देखिए इसका प्रमुख बिंदु, इसका जो कवरेज है ना वो देखिए टीयर टू, टीयर टू जो शहर हैं और टीयर थ्री के जो शहर हैं ना वहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इतने इतने शहरों को इंक्लूड किया गया जो आपसे UPSC नहीं पूछने वाला। अगर परियोजना के प्रस्ताव की बात करें तो यहाँ पर देखिए जो परियोजनाएं स्टार्ट की जाएंगी उन परियोजनाओं में मिनिमम पाँच करोड़ से लेकर के सौ करोड़ रुपए खर्च होंगे, तो उनके लिए इसमें वित्त पोषण किया जाएगा। लेकिन वहीं पर अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पर अगर नॉर्थ ईस्ट की बात है, पहाड़ी राज्यों की बात है, तो वहाँ पर मिनिमम पाँच करोड़ को घटा करके एक करोड़ रुपए किया गया है। नोडल एजेंसी कौन है, तो राज्यों का जो वित्त विभाग होगा, राज्यों का जो वित्त विभाग होगा वो ही क्या होगा, इसका नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करेगा। देखिए इसके माध्यम से जो भी ऋण दिया जाएगा उस ऋण पर ब्याज देना होगा, जो प्राइमरी सेक्टर में देना होगा आप लोगों को देखने को मिलेगा। शेष जो रह जाता है भाई वो इधर दिया जाता है, जैसे कि हम अभी आपको बताए थे, लेकिन वो फ्री में थोड़ी ना दे देंगे, ऋण के रूप में देंगे। ऋण के रूप में देंगे तो इसमें ब्याज भी देना पड़ेगा, तो ब्याज भी देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, लगभग में जितना ब्याज होगा उसमें से 1.5% क्या कर दिया जाएगा, कम कर दिया जाएगा। ओके, तो इतना ब्याज दर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। वहीं हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा भारत नेट के बारे में बात कर लेते हैं। आजकल नेट बहुत ज़रूरी है, टिकटॉक देखना बहुत ज़रूरी है। अगर टिकटॉक देखते देखते नेट खत्म हो जाए तो आधी सांसें रुक जाती हैं, इंसान क्या हो जाता है, बौखला जाता है। तो चलिए देखते हैं कि भारत नेट क्या है। तो गवर्नमेंट ने कहा है देखो टिकटॉक देखते देखते आपका क्या हो जाता है, इंटरनेट खत्म हो जाता है, थोड़ा अच्छा नहीं चलता है, नोरा फतेही को एच डी में नहीं देख पाते हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि हम प्रत्येक गांव को हम जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उससे जोड़ेंगे और प्रत्येक घर तक इंटरनेट पहुंचाएंगे। ओके, तो उसके लिए भारत नेट स्टार्ट किया गया था। अब क्या है, भारत नेट जो स्टार्ट किया गया था, बोले कि अब देखिए अब उसको क्या करना है, आधुनिकीकरण करना है, उसको और ज़्यादा अपग्रेडेड करना है। अपग्रेडेड करके शेष जितने भी गांव बचे हुए हैं भाई सब तक पहुंचा देना है। मतलब लगभग में साढ़े छः लाख गांव हैं, साढ़े छः लाख गांव में अब ये कनेक्टिविटी पहुंचा देनी है, ऑप्टिकल फाइबर केबल पहुंचा देना है। देखिए अगर हम बात करें न्यूज़ में क्यों है भारत नेट, भारत नेट इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि केंद्र सरकार ने लगभग में एक दशमलव तीन नौ लाख करोड़ रुपए की मंजूरी दी है, जिसमें इस रुपए का उपयोग है ये अपग्रेडेड करने में। जो भारत, भारत नेट परियोजना है जो चल रही थी उसी को अब अपग्रेडेड किया जाएगा, मतलब उसका आधुनिकीकरण किया जाएगा। ओके, मॉडिफिकेशन उसका थोड़ा सा किया जाएगा। ओके, देखिए अगर हम बात करें इसके तथ्यों की बात करें तो देखिए जो ग्रामीण स्तर पर उद्यमियों, ग्रामीण स्तरीय जो उद्यमियों हैं उनके माध्यम से लास्ट माइल फाइबर कनेक्शन है वो प्रदान किया जाएगा। यहाँ पर पचास पचास प्रतिशत का क्या होगा, मतलब पचास अनुपात पचास में राजस्व का सा, साझाकरण होगा। जो बी एल ई एस जो हैं, मतलब विलेज लेवल जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उनको पचास परसेंट दिया जाएगा और पचास परसेंट क्या होगा, गवर्नमेंट के पास में राजस्व का साझाकरण होगा। देखिए अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि नेक्स्ट टू ईयर में यहाँ पर टारगेट रखा गया कि अगले दो वर्ष में शेष बचे जितने भी, अब जो भारत में जितने भी गांव हैं, मतलब लगभग में छः लाख चालीस हज़ार के करीब में गांव हैं, इन सभी गांव में क्या है, फाइबर कनेक्टिविटी है वो पहुंचा देना है। देखिए एक महत्वपूर्ण चीज़ है जो आपको ध्यान रखना है, देखिए घर तक फाइबर पहुंचाने का खर्च है ये तो गवर्नमेंट उठाएगी, घर तक जो फाइबर केबल पहुंचाई जाएगी उसका खर्च है वो तो गवर्नमेंट उठाएगी, लेकिन देखिए इसके रख रखाव परि परिचालन या फिर जैसे खराब वराब हो जाए तो वो गवर्नमेंट नहीं देखेगी। उसके लिए क्या है, जो ग्रा ग्रामीण उद्यमी है ना वो इसको देखेंगे और उसके परिचालन को देखेंगे। ओके, तो ये चीज़ ध्यान रखना है। देखिए अगर हम बात करें कि ये भारत नेट है, ये केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, बहुत महत्वपूर्ण है, केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। साथ में देखिए यहाँ पर ये ये संचार मंत्रालय के अंतर्गत आती है। इसका क्रियान्वयन है भारतीय broad broad bank broad bank network है उसके द्वारा किया जाता है, लेकिन इसका विलय दो हज़ार, दो हज़ार बाईस में इसका विलय कर दिया गया बीएसएनएल में। ओके, ध्यान रखना है कि ये भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क है, दो हज़ार बाईस में इसका विलय अब बीएसएनएल में कर दिया गया है। तो क्रियान्वयन एजेंसी वर्तमान में कौन है? अब बीएसएनएल वर्तमान में इसकी क्रियान्वयन एजेंसी है।
अगर हम वित्त पोषण की बात करें तो देखिए इसके लिए वित्त पोषण है वो यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड है, उसके माध्यम से किया जाएगा। अगर हम बात करें कि आपसे अगर कोई पूछ ले कि भाई ये यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड क्या है, तो इसकी भी हम बात कर लेते हैं। तो देखिए इसकी स्थापना है तो भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम 2003 के माध्यम से इसकी स्थापना की गई थी, इस फंड की स्थापना की गई थी। इसमें देखिए जो वित्त है, जो universal obligation universal service obligation fund है, इसमें पाँच प्रतिशत लेवी लगाई जाती है। क्या लगाई जाती है? पाँच प्रतिशत यूनिवर्सल सर्विस लेवी लगाई जाती है। लेकिन किसके ऊपर लगाई जाती है? हमारे ऊपर, आपके ऊपर, किसके ऊपर पाँच परसेंट यूनिवर्सल सर्विस लेवी लगाई जाती है? तो जो देखिए टेलीकॉम टेलीकॉम ऑपरेटर्स होते हैं, तो टेलीकॉम ऑपरेटर्स कंपनियां जो हैं, टेलीकॉम ऑपरेटर्स होते हैं, इन कंपनियों के ऊपर पाँच परसेंट लेवी लगाई जाती है। और जो लेवी लगाई जाती है तो उससे जो कलेक्शन होता है उस कलेक्शन को कहाँ डाला जाता है? इस फंड में डाला जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? तो देखिए इसका उद्देश्य है ग्रामीण एवं दूरदराज क्षेत्रों में मोबाइल एवं डिजिटल सेवाएं उपलब्ध कराना, साथ में प्रत्येक घर तक, मतलब लास्ट माइल तक, प्रत्येक घर तक ऑप्टिकल फाइबर केबल कनेक्टिविटी को उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है। देखिए अगर हम थोड़े से फैक्ट की बात कर लें, जो आपके पेपर में तो नहीं पूछेगा लेकिन मेंस के लिए आपके लिए महत्वपूर्ण है। देखिए ग्रामीण टे, टेली घनत्व है वो 58% देखने को मिलेगा। टेली घनत्व क्या होता है कि देखिए किसी क्षेत्र में कितने कितने यूजर्स हैं, उन यूजर्स की संख्या को बताता है। जैसे शहरों में ये घनत्व डेंसिटी क्या होती है, ज़्यादा होती है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में क्या होती है, थोड़ी कम देखने को मिलेगी। ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी की बात करें तो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी है भारत के अंदर 816 मिलियन ये कनेक्शन देखने को मिलेंगे। ओके, लेकिन वहीं हम नेटवर्क यहाँ पर देखिए एक इंडेक्स जारी किया जाता है, नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स, इसमें छठवां रैंक है भारत का। भारत का क्या है, इसमें यहाँ पर छठवां रैंक देखने को मिलेगा। तो ये थोड़ी सी चीज़ें थी जो यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए हम लोग यहाँ पर बात करते हैं महापतन की बात कर लेते हैं, बंदरगाह की बात कर लेते हैं, पोर्ट्स की बात कर लेते हैं। देखिए भारत में महा महापतन की कार्य प्रणाली की बात करें, देखिए functioning of major port in India की बात करें तो देखिए मेजर पोर्ट अगर हम भारत में बात करें तो इनकी संख्या कितनी है, बारह देखने को मिलेगी। देखिए प्रमुख प्रमुख हम पोर्ट्स की एक बार बात कर लेते हैं, मैंने इधर बनाया भी, देखिए कांडला देखने को मिलेगा, इधर दादर एवं नागर हवेली एवं दमन और दीप, यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है, आप लोग लिख लीजिएगा पूरा, ओके, क्योंकि जगह थोड़ी सी कम थी हमारे पास में। वहीं मुंबई पोर्ट देखने को मिलेगा। अगर मुंबई पोर्ट की बात करें तो यह भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक पोर्ट देखने को मिलेगा। सिर्फ नेचुरल यानी कि प्राकृतिक पोर्ट भारत का सबसे बड़ा पोर्ट देखने को मिलेगा। वही जे एन पी J N P, J N P trust port देखने को मिलेगा। इसको भी मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के रूप में जाना जाता है। वहीं एक और पोर्ट है मुंबई के अंदर ही, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जिसको हम बोलते हैं, शॉर्ट में जे एन पी मतलब जवाहरलाल, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट के रूप में जानते हैं। ये भी कहाँ है? मुंबई में, काफ़ी प्रमुख देखने को मिलेगा। ओके, इसके अलावा देखिए मंगलुरु में, मंगलुरु में देखने को मिलेगा, एक कोची में देखने को मिलेगा। ओके, और इधर, इधर देखिए कोलकाता में एक देखने को मिलेगा। देखिए कोलकाता में ये काफ़ी प्रमुख है। ये देखिए सबसे पुराना बंदरगाह, भारत का सबसे पुराना बंदरगाह कोलकाता देखने को मिलेगा। वहीं ये एक नदी पतन है, क्या है? एक नदी पतन के रूप में देखने को मिलेगा, जो सबसे बड़ा पोर्ट है नदी पतन, क्योंकि ये, ये समुद्र के एकदम किनारे नहीं है, बल्कि समुद्र से थोड़ा सा अंदर के लिए है। अब इसका नाम क्या कर दिया गया है? श्यामा प्रसाद पोर्ट, अब इसका नाम बदल के कर दिया गया है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं। वहीं अगर हम पारादीप की बात करें, पारादीप उड़ीसा में है, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। आंध्र प्रदेश में आपको विशाखापत्तनम देखने को मिलेगा। इंदौर और चेन्नई है वो तमिलनाडु में देखने को मिलेगा, और तूतीकोरिन है वो भी आप लोगों के लिए तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। ओके, तो इस तरह से कुछ पोर्ट हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। लोकेशन थोड़ी सी ध्यान रखिएगा कौन कौन से राज्य में है। ओके, मंगलुरु है, ये कहाँ है? ये कर्नाटक में है। देखिए यहाँ ये आपको समझ नहीं आ रहा होगा, ये कर्नाटक में हो है। ओके, यहाँ पर मोरमू गांव जो है ये गोवा में देखने को मिलेगा। ओके, तो ये भी आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगर हम लोग बात करें, देखिए ये जो मेजर पोर्ट हैं ये आखिर न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि क्योंकि संसदीय समिति जो स्थायी, संसद की जो स्थायी समिति है उसने तीन सौ बावनवीं रिपोर्ट है वो अपनी रिलीज की है। किसके ऊपर? महापत्तनों की कार्यप्रणाली के ऊपर ये रिपोर्ट रिलीज की है। देखिए अगर हम बात करें कार भारत के अंदर पत्तनों की कार्यप्रणाली की बात करें तो भारत के अंदर पत्तनों को दो भागों में डिवाइड किया जाता है, जहां एक ओर महापतन देखने को मिलेंगे, एक ओर महापतन देखने को मिलेंगे जो बड़े पोर्ट होते हैं, मेजर पोर्ट होते हैं। वहीं गौड़ पोर्ट आपको देखने को मिलेंगे जिनको हम माइनर पोर्ट बोलते हैं, जो छोटे पोर्ट होते हैं। ओके, तो अगर देखिए हम महापतनों की बात करें तो महापतनों का महापतन है ये संघ सूची में आते हैं। संघ सूची में आने की वजह से इनका नियंत्रण, इन पर नियंत्रण किसका होता है? सेंट्रल गवर्नमेंट का होता होगा, संघ का होता होगा, तो केंद्र सरकार इन्हें नियंत्रित करती है क्योंकि ये संघ सूची में आते हैं। लेकिन वहीं अगर हम गौड़, गौड़ पोर्ट की बात करें, ओके, गौड़ पतन की बात करें तो माइनर पोर्ट जो होते हैं ये समवर्ती सूची में आते हैं और इन्हें राज्यों द्वारा, जो विभिन्न राज्य होते हैं जिस राज्य के क्षेत्र में वो पड़ता होगा तो राज्य बोर्ड समुद्री बोर्ड के अंतर्गत ये उनके अधिकार में आते हैं, उनके द्वारा ये नियंत्रित किया जाता है। इनकी संख्या है जहां जो माइनर बोर्ड है इनकी संख्या जहां दो, दो सौ तेरह देखने को मिलेगी, वही महापतनों की संख्या बारह देखने को मिलेगी। ये तो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ।
देखिए ये चीज़, और देखिए यहाँ पर एक और है, जैसे इधर देख सकते हैं कि तमिलनाडु में काम राजार पतन है, ये कंपनी के रूप में निगमित एकमात्र ऐसा पतन देखने को मिलेगा। देखिए और इनके लिए देखिए जो पतन है, पतन के लिए विभिन्न अधिनियम है जिनके माध्यम से इनको विनियमित किया जाता है। Major port major port authority अधिनियम 2021 देखने को मिलेगा, वहीं इंडियन पोर्ट एक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये जो पोर्ट एक्ट है इनके माध्यम से पोर्ट्स को विनियमित किया जाता है। देखिए अगर हम लोग यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज़ों की बात करें, देखिए भारत में भारत में जो टर्न टर्न अराउंड टाइम जो देखने को मिले, जिसको टीआरटी बोलते हैं, ये टर्न अराउंड टाइम क्या होता है? ये जो पहले देखिए जहां 2013 में चौरानवे घंटे का था, अब ये कम होकर के 2013 में सिर्फ बावन घंटे का हो गया है। ये क्या होता है, जैसे कि एक एक बंदरगाह है मानते हैं, इस बंदरगाह पर एक शिप आता है, ओके, मानते हैं ये क्या है, इस तरह से शिप है। अब ये शिप कम लग रहा है और कुछ ज़्यादा लग रहा है, दीपक ज़्यादा लग रहा है। देखिए मानते हैं ये क्या शिप है, ओके। अब शिप किसी पोर्ट पर आया, आने के बाद में वहाँ पर फिर कंटेनर वंटेनर है उनको उतारा गया, उतारने के बाद अगर उन पर कुछ भी लोड करना है वो लोड किया गया, फिर वो क्या हुआ, ये शिप लौट के चला गया। यानी कि पोर्ट पर आने से लेकर के पोर्ट से निकलने के बीच में जो अवधि होती है उसको टर्न अराउंड टाइम बोलते हैं। देखिए ये टाइम कैसे कम किया जा सकता है, ये टाइम तब कम किया जा सकता है जब हमारे पास में आधुनिक मशीनें हों। तेज़ी से हम तेज़ी से जो इतना बड़ा शिप होता है, कंटेनर शिप होता है, उस पर कंटेनर उतारने के लिए हैवी मशीन्स की ज़रूरत पड़ेगी। हमारे पास उच्च तकनीकी होनी चाहिए, तेज़ी से हम कंटेनर को उतारें और जो लोड करना है वो तेज़ी से लोड कर दें। और साथ में जो अनुमति की प्रक्रियाएं होती हैं, जो परमिशन लेनी होती हैं, अगर वो परमिशन कई जगह पर लेनी होगी तो भी देर हो सकती है, तो हमें सिंगल विंडो सॉल्यूशन भी देना पड़ेगा, जिससे अगर किसी प्रकार की अनुमति की आवश्यकता है, परमिशन लेनी है, तो वो एक ही विंडो पर जाकर के ले सकें, तो भी हम इस समय को कम कर सकते हैं। जैसे कि वर्तमान में अब विभिन्न प्रकार की digital platform portal apps start कर दी गई हैं, जिससे प्रक्रिया थोड़ी सुलभ हो गई। और साथ में जो थोड़ा सा पोर्ट है उनका आधुनिकीकरण किया गया है, उनके विस्तार किया गया है, जिस वजह से इस समय में कमी आई है। वहीं अगर हम बात करें ऑपरेशन रेशियो है, जहां पहले तिरपन रुपये था, वहीं अब कितना हो गया, अड़तालीस रुपये हो गया है। मतलब ये ऑपरेशन रेशियो क्या होता है, <clears throat> देखिए जो ऑपरेशन रेशियो यानी कि परिचालन अनुपात वह अनुपात होता है, जैसे कि एक पोर्ट है उससे जितने पैसे कमाएं और जितने पैसे कमाएं और उस पर उसके परिचालन में जितनी कॉस्ट आती है, उसको चलाने में जितना खर्च आता है, उसके बीच का जो अनुपात होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, परिचालन अनुपात बोलते हैं। जैसे पहले सौ रुपये अगर कमाते थे तो उसमें से तिरपन रुपये खर्च हो जाते थे, अब क्या है, सौ रुपये कमाते हैं उसमें से सिर्फ अड़तालीस रुपये ही खत्म होते हैं। यही क्या है, परिचालन अनुपात है। कंटेनर यातायात है उसमें वृद्धि हुई है, आप देख सकते हैं, जैसे कि जहां 2013-14 में 555 एमटी देखने को मिलेगा, मतलब मिलियन टन देखने को मिलेगा, वहीं अब कितना हो गया है यहाँ पर सात सौ छियानवे एमटी हो चुका है। तो ये चीज़ थोड़ी सी देख सकते हैं। वहीं देखिए सागरमाला परियोजना है वो स्टार्ट की गई है। सागरमाला परियोजना के अंतर्गत 101 सड़क और 90 रेल कनेक्टिविटी परियोजनाएं चलाई जा रही हैं, जिससे पोर्ट कनेक्टिविटी को बेहतर किया जा सके, यानी कि पोर्ट को हमारे आंतरिक भागों से जोड़ा जा सके, इसके लिए परियोजना सागरमाला परियोजना चलाई जा रही है। देखिए बहुत सारे बहुत सारे इनिशिएटिव लिए गए हैं, बहुत सारे इनिशिएटिव लिए गए हैं जिससे ये प्रक्रिया सुलभ की जा सके। जैसे देखिए प्रयास की अगर हम बात करें, सागर मंथन डैशबोर्ड स्टार्ट किया गया। सागर मंथन डैशबोर्ड के माध्यम से जो पतन है उसकी समग्र निगरानी की जाती है, समग्र निगरानी की जाती है और साथ में रियल टाइम ट्रैकिंग भी किया जाता है। इसके लिए रियल टाइम ट्रैकिंग के लिए जो पोर्ट्स हैं इनकी रियल टाइम ट्रैकिंग के लिए सागर सेतु ऐप है वो स्टार्ट की गई है। साथ में राष्ट्रीय लॉजिस्टिक पोर्टल है वो स्टार्ट किया गया है। राष्ट्रीय लॉजिस्टिक पोर्टल है ये राष्ट्रीय समुद्री सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म है। देखिए लॉजिस्टिक क्या है, लॉजिस्टिक प्लेटफॉर्म आपको जो परमिशन और मिशन लेनी है वो एक ही विंडो पर आकर के आप ले सकते हैं। इधर इस खिड़की से उस खिड़की, इस डिपार्टमेंट से उस उस डिपार्टमेंट में भागने की आवश्यकता नहीं है कागज लेकर के। ओके, इसी तरह से अगर हम लोग बात करें लघु सिंचाई योजना पर, जो छठवां सेंसस है, गणना है, उस पर रिपोर्ट रिलीज की गई है। लघु सिंचाई परियोजनाओं पर अगर हम बात करें, देखिए भारत में जो सिंचाई परियोजनाएं हैं उनको सामान्यतः तीन भागों में बांटा जाता है, एक प्रमुख, मध्यम और लघु सिंचाई परियोजना में बांटा जाता है। हम पहले देख लेते हैं इस पे न्यूज़ क्यों, ये न्यूज़ में क्यों था। तो न्यूज़ में इसलिए था कि जल शक्ति, जो जल शक्ति मंत्रालय है उसने एक रिपोर्ट रिलीज की है। ओके, किस पर रिपोर्ट रिलीज की है? लघु सिंचाई परियोजना पर छठवीं रिपोर्ट रिलीज की है, इस वजह से थोड़ा सा न्यूज में आ गया। देखिए अगर हम वहीं पर बात करें कि देखिए प्रमुख बिंदु की बात करें तो देखिए सिंचाई परियोजना को तीन भागों में बांटा जाता है, जैसे मैं अभी आपको बताया। अगर देखिए सिंचाई परियोजना के माध्यम से दस हजार हेक्टेयर से ज्यादा का क्षेत्र अगर सिंचित किया जा रहा है तो हाँ हम उसे प्रमुख सिंचाई परियोजना में वर्गीकृत करेंगे। वहीं मध्यम सिंचाई परियोजना के अंतर्गत दस हजार से लेकर के दो हजार हेक्टेयर के बीच में अगर हम क्षेत्र को सिंचित करते हैं तो उसे मध्यम सिंचाई परियोजना में वर्गीकृत करेंगे, और 2000 हेक्टेयर से कम होगा अगर सिंचित क्षेत्र तो हम उस परियोजना को क्या बोलेंगे, हम लघु परियोजना, लघु सिंचाई परियोजना उसको बोलेंगे। देखिए जहां प्रमुख और मध्यम जो सिंचाई परियोजनाएं हैं ये मुख्यतः सतही जल संसाधनों पर आधारित होती हैं, जैसे जिसमें बड़े-बड़े बांध बनाए जाते हैं, बड़ी-बड़ी कैनाल्स बनाई जाती हैं, नहरें बनाई जाती हैं। ओके, लेकिन वहीं अगर हम लघु की बात करें तो लघु में सतही और जो भूमि जल है, दोनों का उपयोग किया जाता है और इसमें भूजल का भाग ज़्यादा देखने को मिलेगा। जैसे देखिए सतही जल के माध्यम से सिर्फ पाँच प्रतिशत सिंचाई सिंचाई की जाती है, वहीं भूजल से भूजल से 95% सिंचाई की जाती है। भूजल मतलब जो भूमिगत जल से हम लोग सिंचाई करते हैं, नलकूपों के माध्यम से कर सकते हैं, जैसे कि कुओं के माध्यम से कर सकते हैं, हम समरसेबल के माध्यम से कर सकते हैं, विभिन्न प्रकार से भूमिगत जल को निकाला जाता है। अगर देखिए हम प्रमुख बिंदुओं की बात करें तो इसमें देखिए जो ये लघु सिंचाई योजना है ये पहले केंद्र प्रायोजित थी, लेकिन अब क्या हो गई है, केंद्रीय क्षेत्र की योजना हो गई है। पहले क्या थी, केंद्र प्रायोजित थी, यानी कि केंद्र और राज्य इसमें मिलकर के पार्टिसिपेट करते होंगे, मतलब वित्त का पोषण करते होंगे, लेकिन अब केंद्र क्षेत्र की हो गई। केंद्र क्षेत्र की परियोजना होने के कारण शत प्रतिशत इसका वित्त पोषण केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता होगा। ओके, ये जल संसाधन सूचना प्रणाली का विकास से संबंध अब इसके अंतर्गत, इस क्षेत्र के अंतर्गत आती है। अगर हम बात करें कि यहाँ पर रिपोर्ट की बात करें तो देखिए इस रिपोर्ट में जो ये रिपोर्ट छठवीं रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है, सेंसस प्रस्तुत किया गया है, इसमें संदर्भ वर्ष है वो 2017-18 लिया गया है। देखिए इस रिपोर्ट में कुछ प्रमुख बातें बोली गई हैं। अगर हम रिपोर्ट की बात करें प्रमुख प्रमुख, तो देखिए सबसे ज़्यादा लघु सिंचाई में अगर हम बात करें सबसे आगे कौन है, लघु सिंचाई में सबसे आगे उत्तर प्रदेश है, यानी कि लघु सिंचाई के माध्यम से उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है। नलकूप इसमें बहुत बड़ा भाग रखते हैं। अगर हम बात करें देखिए उत्तर प्रदेश फर्स्ट नंबर पे सत्रह प्रतिशत, वहीं महाराष्ट्र दूसरे नंबर पे, मध्य प्रदेश है वो लगभग में दस प्रतिशत के करीब में, मतलब नाइन पॉइंट नाइन के करीब में, वहीं तमिलनाडु नौ प्रतिशत के करीब में। देखिए अगर हम लघु सिंचाई की बात करें तो इसमें आपको पता है भूमिगत जल, जो भूमिगत जल होता है उसकी हिस्सेदारी ज़्यादा है, लेकिन उसमें भी अगर हम देखें तो देखिए कुओं को, कुओं के माध्यम से जो सिंचाई की जाती है, कुओं के माध्यम से सिंचाई की जाती है, उनकी संख्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी। दूसरे नंबर पे कम गहरे जो ट्यूबवेल्स होते हैं, ट्यूबवेल्स आपने देखा होगा हम क्या करते हैं, बोरंग करते हैं, बोरंग लगा करके इंजन या मोटर लगा करके फिर हम सिंचाई करने लगते हैं, उनको क्या बोलते हैं, हम ट्यूबवेल बोलते हैं। कम गहरे ट्यूबवेल्स की फिर दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है। तीसरे नंबर पर जो मध्यम मध्यम गहरे ट्यूबवेल्स होते हैं उनके माध्यम से, और फिर उससे कम गहरे ट्यूबवेल्स जो गहरे ट्यूबवेल्स होते हैं वो आते हैं लास्ट नंबर पे। ओके, तो सबसे ज़्यादा लघु सिंचाई में भाग कौन रखते हैं, कुएं रखते हैं, फिर कम गहरे ट्यूबवेल्स, फिर मध्यम गहरे ट्यूबवेल्स, फिर गहरे ट्यूबवेल्स। ओके, अगर हम स्वामित्व की बात करें तो देखिए जो लघु सिंचाई परियोजनाएं हैं इसमें जो नलकूप हैं, इनमें नलकूप या जो भी स्रोत है उन उनमें स्वामित्व किसका है, तो निजी स्वामित्व ज़्यादा देखने को मिलेगा। 97 परसेंट जो स्वामित्व है वो निजी स्वामित्व में है। शेष जो तीन दशमलव चार प्रतिशत के करीब में निकलता है जाकर के वो किस किसका है, सार्वजनिक सार्वजनिक स्वामित्व देखने को मिलेगा। ये देखिए ये नाइन्टी ये ninety six point सेवन के करीब में देखने को मिलेगा, तो मैंने पूरा इसमें 97 कर दिया। ये तो वैसे आपको उससे पूछता नहीं है। और निजी स्वामित्व में अगर हम महिलाओं की बात करें तो 18% महिलाओं के पास में स्वामित्व है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आप लोग इधर देख सकते हैं और यहाँ पर ऐसी कोई चीज़ नहीं दे रखी। देखिए पहली रिपोर्ट है, जैसे अभी क्या है छठवीं रिपोर्ट रिलीज की गई। पहली रिपोर्ट कब रिलीज की गई थी? 1986 और 1986 और 87 में संदर्भ वर्ष लिया गया था और इसी संदर्भ वर्ष के आधार पर 1993 यानी कि नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में ये रिपोर्ट प्रकाशित की गई थी, जो पहली रिपोर्ट थी। अब कौन सी है? छठवीं नंबर की है। ओके, और यहाँ पर संदर्भ वर्ष कौन सा था? 1986 और 87 जो था वो संदर्भ वर्ष था। समझ गए आप लोग? अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि देखिए अपतटीय क्षेत्र खनिज संशोधन अधिनियम 2023 की, देखिए जो ऑफशोर एरिया में हम लोग खनन करने के लिए ये संशोधन किया गया है, क्योंकि अभी तक हम ऑफशोर एरिया में खनन कार्यों को, खनन गतिविधियों को नहीं स्टार्ट कर पाए हैं। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है देश की अर्थव्यवस्था के लिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण खनिज पाए जाते हैं, लेकिन अभी तक हमने इसका दोहन नहीं किया है और हमारी दूसरे देशों के ऊपर निर्भरता है। उस निर्भरता को कम करने के लिए इस अधिनियम पर आवश्यकता है और साथ में हमारा देश जो विकास कर रहा है उसके लिए विभिन्न प्रकार के खनिजों की आवश्यकता है। और जो ये क्षेत्र होता है ये ये प्राकृतिक संपदा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होता है, बहुत ही रिच होता है, तो हम यहाँ के संसाधनों का दोहन कर सकते हैं। न्यूज में क्यों है? देखिए राष्ट्रपति ने इस बिल पर मंजूरी दे दी है, यानी कि अब ये अधिनियम बन गया है। और जो 2023 का जो अधिनियम है ये ये 2002 में जो अधिनियम था ना उसमें संशोधन करेगा, उसमें कुछ क्या करेगा, मॉडिफिकेशन करेगा, संशोधन करेगा। अगर हम बात करें कि ये 2002 का जो अधिनियम था, ओके, इसमें जो प्रादेशिक जल होता है, महाद्वीपीय मग्न तट होता है, अनन्य आर्थिक क्षेत्र होता है जिसको एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन हम लोग बोलते हैं, और अन्य समुद्री क्षेत्र हैं। इन क्षेत्रों में खनिज संसाधनों के अन्वेषण के लिए, विकास के लिए, विनियमन के लिए ये प्रावधान करता है ये अधिनियम। ओके, तो इसमें इस अधिनियम में ये बताया गया है। ओके, तो अपतटीय क्षेत्रीय खनिज संशोधन है जो 2023 है, ये संशोधन करेगा जो अधिनियम 2002 वाला था, जिसका नाम क्या है, यही नाम होगा, अपतटीय क्षेत्रीय खनिज संशोधन अधिनियम 2002 कर देंगे, बस नाम सेम हो जाएगा। ओके, अगर हम लोग बात करें कि अपतटीय खनन क्या है, पहले हम लोग देख लेते हैं कि अपतटीय होता क्या है, अपतटीय एरिया क्या होता है, ऑफशोर एरिया क्या होता है, अपतटीय क्षेत्र क्या होता है, पहले ये तो समझ लें। तो देखिए जो मुख्य भूमि है, तो मुख्य भूमि से समुद्र की ओर वाला जो क्षेत्र होता है, समुद्र की ओर वाला जो क्षेत्र होता है, उसी क्षेत्र को हम अपतटीय क्षेत्र बोलते हैं। जैसे देखिए ये क्या है, हमारा प्यारा भारत है। अब देखिए जो ये क्या है, ये तो मुख्य भूमि है। देखिए ये क्या है, मुख्य भूमि है। अब इस मुख्य भूमि से जो सटा हुआ क्षेत्र होगा, इधर देखिए सटा हुआ क्षेत्र, इधर ये देखिए सटा हुआ क्षेत्र, यही क्या कहलाता है, ऑफशोर एरिया कहलाता है। और ये क्या रहता है, साथ में जलमग्न भी रहता है। लेकिन ये जो क्षेत्र होता है ये बहुत ज़्यादा संसाधनों की दृष्टि से बहुत ज़्यादा रिच देखने को मिलेगा। और इसमें देखिए ऑफशोर एरिया में ओपन सी नहीं आता है, मतलब बाहर का समुद्र है वो बहुत ज़्यादा दूर का क्षेत्र शामिल नहीं किया जाता, ये चीज़ ध्यान रखना है। ओके, देखिए अगर हम लोग बात करें, देखिए अपतटीय खनन क्या है, हमने अपतट तो ऑफशोर एरिया तो समझ गए, अपतटीय क्षेत्र तो समझ गए, तो अपतटीय अब अपतटीय खनन क्या है, तो देखिए इस क्षेत्र में जो खनन कार्य किए जाते होंगे, खनन कार्य किए जाते होंगे उसी को क्या बोलते होंगे, अपतटीय खनन बोलते होंगे। तो देखिए इसमें देखिए अपतटीय खनन किसे कहते हैं, तो 200 मीटर से अधिक गहराई पर जो समुद्री सतह है, 200 मीटर से अधिक की गहराई पर जो समुद्री सतह है, यहाँ पर खनिज भंडार को प्राप्त करने की जो प्रक्रिया है, इसी प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, इसी प्रोसेस को, इसी प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, अपतटीय खनन बोलते हैं। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। देखिए अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि 2002 का जो अधिनियम था और 2023 का जो अधिनियम आया, इसमें क्या संशोधन हो गया, मतलब क्या इसमें परिवर्तन हुआ, तो 2002 का और 2023 का। तो देखिए लाइसेंस प्रक्रिया जो पहले थी, पहले जो अधिनियम था उसमें अगर आपको परीक्षण करना है तो अलग लाइसेंस की आवेदन करना होगा, अलग लाइसेंस लेना होगा, अन्वेषण करना है उसके लिए अलग लाइसेंस, उत्पादन करना है फिर उसके लिए अलग लाइसेंस, यानी कि एक जटिल प्रक्रिया थी। और इसमें अगर आगे के आगे चरण के लिए अगर आवेदन नहीं दिया जाता तो आगे की आगे का जो पैसा आपने निवेश किया वो क्या हो जाता, बेकार हो जाता। यानी कि परीक्षण अन्वेषण में जो आपने जो भी उद्यम होते थे, जो भी निवेशक होते थे, उनका पैसा क्या हो जाएगा, डूब जाएगा अगर आगे का उन्हें लाइसेंस नहीं मिला तो। तो ये समस्या थी। लेकिन अब ये संशोधन करके क्या हो गया, यहाँ पर समग्र लाइसेंस की व्यवस्था की गई है, यानी कि आपको परीक्षण, अन्वेषण और उत्पादन तीनों का यहाँ पर लाइसेंस दे दिया जाएगा। ओके, देखिए अगर हम ये लाइसेंस जो दिया जाता था, ये लाइसेंस की पहले वैधता होती थी, उत्पादन से संबंधित जो कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता था, उत्पादन पट्टा होता था, वो पहले तीस वर्ष का दिया जाता था और बीस वर्ष का उसका नवी न, नवीकरण भी किया जा सकता था, मतलब आगे बढ़ाया जा सकता था, तो टोटल मिलाकर के पचास साल हो जाता था। लेकिन यहाँ पर सटीक एकदम पचास साल क्या कर दिया गया है, पचास साल का उत्पादन पट्टा दे दिया गया कि पचास साल तक आप इस क्षेत्र में अगर लाइसेंस मिल गया है तो आप क्या कर सकते हैं, खनन का कार्य कर सकते हैं, दोहन का कार्य कर सकते हैं। नीलामी की बात करें तो देखिए प्रशासनिक आवंटन में रियायतों की व्यवस्था की गई थी कि ये देखिए प्रशासनिक लोग हैं वो रियायत मतलब छूट दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बोली लगेगी, नीलामी होगी, मतलब प्रतिस्पर्धा पर आधारित होगा।
लेकिन देखिए एक जो नया संशोधन किया गया ना, इसमें परमाणु खनन जो होगा, मतलब परमाणु जो तत्व होते हैं उनका खनन जो है वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के द्वारा किया जाएगा, उनका अन्वेषण भी गवर्नमेंट के द्वारा किया जाएगा, उनका परीक्षण भी सिर्फ गवर्नमेंट के द्वारा किया जाएगा। यानी कि परमाणु खनन से संबंधित अगर बात है तो सिर्फ गवर्नमेंट का नियंत्रण होगा। और अपतटीय अब तटीय क्षेत्र खनिज ट्रस्ट है, ये भारत के लोक लेखा फंड का प्रबंधन करता है और ये गैर व्यवगत होगा। गैर व्यवगत का मतलब क्या होगा, इस ट्रस्ट के अंदर जो पैसा आएगा, इस ट्रस्ट के अंदर जो पैसा आएगा वो लैप्स नहीं होगा। लैप्स का मतलब क्या है, अगले वित्तीय वर्ष में जैसे कि इस इसके लिए जो इस ट्रस्ट में ऐसे सौ रुपये डाले गए, ओके, इस इस साल, इस फाइनेंशियल ईयर में, अब इसमें से क्या हो गए, पचास रुपये यूज हो गए, अब पचास रुपये क्या रह गए, रह, रह गए। तो पहले अगर जैसे कि अगर व्यवगत व्यवस्था नहीं होती तो क्या हो जाता है, यहाँ पर ये व्यवगत हो जाता, मतलब लैप्स हो जाता, ये पैसा क्या हो जाता, जो यूज नहीं हुआ, जो यूज हो गया तो वो तो यूज, जो यूज नहीं हुआ वो क्या हो जाता था, खत्म हो जाता था पैसा। खत्म कैसे, वो दोबारा से गवर्नमेंट के पास में लौट जाता था, खजाने में चला जाता था। लेकिन अब क्या है, ये गैर व्यवगत है, यानी कि ये पचास रुपए रह गया है तो पचास रुपए वैसा ही रहेगा, और इस वर्ष फिर से सौ रुपए और आगे तो क्या हो जाएगा, इस ट्रस्ट में टोटल डेढ़ सौ रुपए हो जाएंगे। यही क्या है, गैर व्यवगत, यानी कि नॉन लैप्सेबल प्रकृति का है। ओके, तो ये चीज़ देखने को मिलेगा। देखिए कितने सारे मच्छर आ गए, जैसी थोड़ी सी गर्मी पड़ी मच्छर एकदम अटैक कर दिए। अगर हम लोग कुछ नोट्स की नोट की बात करें, देखिए भारत के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमारे पास में एक बहुत बड़ा तटीय क्षेत्र है। हमारे पास में लगभग में साढ़े सात हजार किलोमीटर का हमारे पास में तटीय रेखा पाई जाती है, जिसमें नौ राज्य, चार चार यूनियन टेरिटरी और लगभग में तेरह सौ बयासी द्वीप हैं वो इसमें शामिल देखने को मिलेंगे। यानी कि इतनी बड़ी तटीय रेखा है, तो इस क्षेत्र में हम संसाधनों का अभी तक दोहन ही नहीं किए हैं, तो इस वजह से बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ में देखिए अगर हम बात करें एक्स, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की बात करें तो भारत के पास में लगभग में 20 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पाया जाता है। ओके, और गुजरात महाराष्ट्र में, वहीं अगर हम गुजरात महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पर जो ईईजेड क्षेत्र है ना, यहाँ पर चूना मिट्टी के बहुत सारे निक्षेप पाए जाते हैं। केरल केरल तट में रेत बहुत पाई जाती है, रे, रेत का उपयोग हम विनिर्माण क्षेत्रों में इसका उपयोग कर सकते हैं। और यहाँ पर पूर्वी एवं पश्चिमी जो महाद्वीपीय मार्जिन क्षेत्र है, यहाँ पर फास्फाइट है वो ज़्यादा पाया जाता है। अंडमान निकोबार एवं लक्षद्वीप सागर है, इस सागर के अंदर विभिन्न प्रकार की चीज़ें पाई जाती हैं। और इधर भी आप लोग देख सकते हैं कि मतलब उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, केरल उरल है, इधर भी बहुत सारी चीज़ें पाई जाती हैं, भारी भारी धातुएं। ओके, अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि चिकित्सा और आरोग्य या कल्याण पर्यटन की बात करें, देखिए देखिए मेडिकल और वेलनेस टूरिज्म। देखिए आज भारत है, भारत में लोग चिकित्सा कराने के लिए तो आते ही आते हैं, लेकिन आज लोग भारत में वेलनेस के लिए भी आते हैं और इस क्षेत्र का अगर हमने दोहन नहीं किया तो हम बहुत लॉस में चले जाएंगे। क्योंकि अगर हम 2020 की बात करें तो जो वेलनेस इकॉनमी है ना वो चार साढ़े चार ट्रिलियन की, देखिए मैंने साइड से कहीं लिखा भी होगा, देखिए लगभग में जो वेलनेस इकॉनमी है ना ये लगभग में साढ़े चार ट्रिलियन डॉलर की है। देखिए आज एक दो चीज़ें होती हैं, देखिए एक चिकित्सा होती है, दूसरी क्या होती है आरोग्य या फिर हम लोग वेलनेस जिसको बोल सकते हैं। देखिए चिकित्सा कब ले इंसान लेगा, जब बीमार होता है, जैसे आपको बुखार आ गया, हाथ पैर टूट गया, किसी को कुछ हो गया, तो वो क्या लेता है, मेडिसिन लेता है जाकर के, तब वो उपचार कराता है, चिकित्सा लेता है जाकर के। लेकिन आज लोग हैं, पैसा वैसा अच्छे से आ गया है, लोग क्या है आज बीमार नहीं है फिर भी जा कर के वो क्या करते हैं, बीमार नहीं है तो भी वो जा कर के डॉक्टर से कंसर्न करते हैं, जा कर के विभिन्न प्रकार के जो ट्रस्ट होते हैं और जो ऐसे संस्थान चलने होते हैं उनमें जाकर के अपने स्वास्थ्य के बारे में जानकारी लेते हैं, योगा में पार्टिसिपेट करते हैं। ओके, विभिन्न प्रकार की जो क्रियाएं हैं, जैसे विभिन्न प्रकार की थेरेपी है, उन थेरेपी का उपयोग करते हैं। तो ये क्या है, वेलनेस। जैसे कि वो जब उनको छुट्टियां मिलती हैं तो बच्चों के साथ में वो जाते हैं पहाड़ी क्षेत्रों में रहने के लिए जहां स्वच्छ हवा होती है, शहरों से दूर रहना पसंद करते हैं। तो ये सब क्या है, वेलनेस के उदाहरण देखने को मिलेंगे। मतलब क्या है, अब इंसान अपनी जो जीवन की गुणवत्ता है उस पर ध्यान दे रहा है। ओके, तो जैसे कि इंसान है मोटा हो गया, पहले मोटा हो जाता था कोई बात नहीं, थोंद लेके ले कोई बात नहीं। पहली बात तो जो गांव के लोग होते थे पहले मोटे ही ज़्यादा नहीं पड़ते थे कि इतना काम करते थे वैसे ही थोंद वोंद अंदर चली जाती थी। लेकिन आज क्या है, इंसान जैसे थोड़ा सा उसका पेट निकल आया, अरे यार हेल्थ पर थोड़ा सा फोकस करो, फिटनेस पर थोड़ा सा फोकस करो, फिर क्या हो जाते हैं, वेलनेस। यही क्या है, वेलनेस है। समझ गए आप लोगों के। तो आज विदेशों से जो लोग आते हैं भारत में सिर्फ चिकित्सा कराने ही नहीं आते हैं, बल्कि भारत में इसलिए आते हैं कि भारत में विभिन्न प्रकार की विभिन्न जगह हैं जहां पर उनको शांति मिलती है, घूमने आते हैं, योग सीखने आते हैं। ओके, विभिन्न प्रकार की थेरेपी है वो ले, लेने आते हैं। ओके, तो ये चीज़ देखने को मिलेगा, जैसे कि यूनानी थेरेपी हो हुआ और योग थेरेपी हुआ, आयुर्वेद थेरेपी हुआ, चिकित्सा हुआ, ये सब इसके अंतर्गत आता है। देखिए अगर हम बात करें न्यूज़ में क्यों, क्योंकि गृह मंत्रालय ने एक आयुष वीज़ा प्रारंभ किया है, आयुष वीज़ा बनाने की घोषणा की है, जो किस पर आधारित होगा, इसी पर आधारित आपको देखने को मिलेगा। ओके, आयुष वीज़ा इसी पर आधारित होगा और ये चिकित्सा वीज़ा की लिस्ट में ही इंक्लूड किया जाएगा। देखिए अगर हम इसमें बात करें कि प्रमुख बिंदुओं की बात करें तो ग्लोबल वेलनेस टूरिज्म है, इसमें भारत का स्थान सातवां स्थान देखने को मिलेगा और लगभग में छप्पन मिलियन यात्राएं हैं वो की गई हैं भारत के अंदर, इतनी यात्राओं के साथ में सातवें नंबर पर है। अभी हमारे हमारे पास में पोटेंशियल बहुत है।
हम इसको और बढ़ा सकते हैं भैया साथ में, क्यों भारत में चाहे कल्चरल डाइवर्सिटी की बात कर लो या फिर हम लोग प्राकृतिक रूप से अगर देखें नेचुरल चीज़ों की बात करें, हम बताए नहीं जैसे आज आज वर्तमान में अंडमान निकोबार की जैसे कि मालदीव है, उसमें जैसी खूबसूरती है वैसी ही खूबसूरती आप आकर के तो देखिए अंडमान निकोबार में भी देखने को मिलेगी, लेकिन उसको प्रमोट नहीं किया गया। एक बार प्रमोट किया तो मालदीव की इकॉनमी क्या हो गई, हिल गई समझ लीजिए। ओके, और इसी तरह से आप स्विट्जरलैंड घूमने जाते हैं, स्विट्जरलैंड जैसे आप घूमने जाते हैं, कभी आप उत्तराखंड में घूमने जाइए फूलों की घाटियों में, क्या सुंदर नज़ारा देखने को मिलेगा। आप नॉर्थ ईस्ट में मिजोरम अरुणाचल प्रदेश में जाइए, वहाँ पर जो खूबसूरत झरने आपको देखने को मिलेंगे, एकदम मगन हो जाएंगे देख करके आप। स्विट्जरलैंड भी आप भूल जाएंगे कि क्या स्विट्जरलैंड है, कि जो उत्तराखंड और आप लोगों के लिए जो पहाड़ी क्षेत्रों में हिल स्टेशनों पर जो आपको नज़ारा देखने को मिलेगा। ओके, तो ये चीज़ें हैं। नॉर्थ ईस्ट का, नॉर्थ ईस्ट वाला जो हमारा जैव विविधता वाला है, जिसको हॉट स्पॉट भी बोला जाता है, सॉरी नॉर्थ ईस्ट नहीं, जो पश्चिमी घाट जो देखने को मिलेगा, पश्चिमी घाट बहुत खूबसूरत देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है हमारा पश्चिमी घाट। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखिए 2025 तक, 25 तक जो मेडिकल और जो वेलनेस टूरिज्म है ये लगभग में 70 बिलियन डॉलर होने की संभावना है। बिलियन डॉलर यानी कि बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, यानी कि हम इससे विभिन्न प्रकार के रोजगार उत्पन्न कर सकते हैं और भारत के, भारत को एक बड़ा राजस्व हो सकता है अगर हम इस क्षेत्र में अच्छे से इनिशिएटिव लें तो। ओके, अगर हम बात करें फार्मेसी संशोधन अधिनियम 2023 आया। देखिए फार्मेसी संशोधन अधिनियम 2023 इसलिए आया था क्योंकि देखिए जम्मू कश्मीर में पहले ये लागू नहीं होता था। जैसे जम्मू कश्मीर में भी फार्मेसी ये बहुत सारी होंगी, मेडिकल फार्मेसी बहुत सारी होंगी। अब वो पहले जम्मू कश्मीर जो था उसके लिए अलग व्यवस्थाएं थी, वो खुद के नियम कानून रखते थे। लेकिन अब क्या है, वो जो यूटीएस बन गया है, यूनियन टेरिटरी बन गया है, वहाँ पर भी अब ये लागू होगा, जो फार्मेसी अधिनियम 1948 लागू होगा। इसी वजह से फार्मेसी अधिनियम 2023 लाया गया है, जिससे जम्मू कश्मीर की जो फार्मेसी है उसको भी इसके अंतर्गत लाया जा सके। ओके, तो देखिए पंजीयन की जो व्यवस्था है अब वो जम्मू कश्मीर में चेंज हो जाएगी, जो आप लोगों को नहीं पढ़ना है। लेकिन देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें आप देख सकते हैं। देखिए चिकित्सा उपकरण में भारत ने 100% एफडीआई की अनुमति दी है, ध्यान रखिएगा। ग्रीन फील्ड परियोजनाओं में 100% की चिकित्सा क्षेत्र में, चिकित्सा क्षेत्र में ग्रीन फील्ड परियोजनाओं में 100% की एफडीआई की अनुमति। ग्रीन फील्ड क्या होता है, देखिए जहां पर प्रथम प्रथम बार निवेश हो रहा होता है। ब्राउन फील्ड क्या होता है, परियोजनाएं जहां पर पहले से ही कोई स्थापित निकाय है, ये इंडस्ट्री है, उसमें दोबारा से क्या किया जाए, निवेश किया जाए, मतलब कोई ला करके उसमें निवेश कर रहा है, तो वो क्या बोला जाएगा, ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट या फिर ब्राउन फील्ड बोला जाएगा। तो ब्राउन फील्ड परियोजनाओं के लिए जो एफडीआई है वो 74% है मैक्सिमम, यहाँ पर ध्यान रखना है। लेकिन ग्रीन फील्ड के लिए 100% है, ये ध्यान रखना है। लेकिन भारत है वो इस फार्मेसी सेक्टर में बहुत आगे देखने को मिलेगा। जैसे जेनरिक दवाओं की बात करें तो वैश्विक जेनरिक दवाओं जितनी पूरे विश्व में जेनरिक दवाएं उत्पादित की जाती हैं, अकेले भारत 20% उत्पादन उसका करता है। लेकिन देखिए यहाँ पर और चीज़ें ध्यान रख सकते हैं, जैसे देखिए फार्मास्यूटिकल उद्योग की बात करें तो फार्मास्यूटिकल उद्योग है जैसे जिसमें दवाएं ववाएं बनाई जाती हैं, बहुत सारे उपकरण बनाए जाते हैं जो चिकित्सा उपकरण होते हैं, पीपीटी किट होती हैं, मास्क जो मास्क मास्क हम लोग लगाते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ओके, तो जो फार्मास्यूटिकल उद्योग है मात्रा के आधार पर विश्व में तीसरा स्थान भारत का है। भारत का स्थान तीसरा है, कितना महत्वपूर्ण है। वैश्विक जो हम वैश्विक वैक्सीन उत्पादन किया जाता है उसमें भारत की हिस्सेदारी 60% है, यानी कि जो वैक्सीन का उत्पादन पूरे विश्व में जितने लोग करते हैं उसमें 60% अकेले हिस्सेदारी कितनी है, भारत की अकेले है। तो आप समझ सकते हैं जैसे 100 वैक्सीन अगर पूरे विश्व में उत्पादित होती है उसमें से 60 तो अकेले भारत ही उत्पादित करता है। आपको जान के हैरानी होगी कि जो डब्ल्यू एच ओ है, ओके, डब्ल्यू एच ओ है तो वहाँ पर 70% आपूर्ति है वो इंडिया से ही की जाती है कुछ चीज़ों की, कुछ टीकों की, जैसे कि डिप्थीरिया हो गया, टेटनस हो गया, यहाँ पर पार्टुसिस हो गया। तो ये जो हैं इनकी आपको लगभग में देखने को मिलेगा 70% टीके इधर दिए जाते हैं। और खसरा का टीके की बात करें तो यहाँ पर 90% खसरा का टीका है वो इधर ही से देखने को मिलेगा। ओके, तो ये चीज़ थोड़ा सा देख सकते हैं, और कोई इधर महत्वपूर्ण चीज़ ऐसी तो दे नहीं रखी है। ओके, तो आज का लेक्चर है वो यहाँ पर ही फिनिश होता है। आज हमको थोड़ा सा जाना था कहीं, तो इसी वजह से आज हम क्लास को रिकॉर्ड कर दिए थे, जिससे आप लोगों की क्लास थोड़ी सी ऑफ ना हो। ओके, तो आप लोगों को उम्मीद करते हैं क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट, कमेंट कर दीजिएगा, हम डाउट क्लियर कर देंगे। ओके, आप लोगों ने आईएएस का फॉर्म आ गया है, फिल कर दिया होगा। अगर नहीं फिल किया है, कोई समस्या आ रही है तो हमने वो वीडियो बना दी है, आप लोग देख सकते हैं जाकर के, उसमें सारी जानकारी, नोटिफिकेशन पूरा पढ़ा दिया गया है। ओके, तो चैनल पे विजिट करेंगे आपको बहुत ही आसानी से दिख जाएगा, नोटिफिकेशन आया है आईएएस का फॉर्म, जल्दी से जल्दी आप लोग फिल कर दीजिएगा। कुछ लोगों के डाउट्स हैं, मैंने देखा था कमेंट में, तो मैंने सबके रिप्लाई तो कर दिए हैं, और भी कमेंट उसमें लगातार आते जा रहे हैं, तो कुछ कमेंट्स की मैं शॉर्ट वीडियो बना दूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि वैसे ही डाउट्स और भी लोगों के होंगे जो आपके डाउट्स हैं, तो उन पर शॉर्ट वीडियो भी बना करके डाल दूंगा। ओके, तो चलिए आज का लेक्चर यहाँ पर ही फिनिश करते हैं और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ में बहुत ही अच्छे से। ओके, तो चलिए गुड नाइट दोस्तों।